सामन आया बादल छाए, चिड़िया चहकी मोरी गाए। अरे हरा हरा सामन है आया, हरी हरी चूड़ी पहनाओ। हरा हरा सामन है आया, हरी हरी चूड़ियाँ पहनाओ। बाद में पहन लेना हरी हरी चूड़ियाँ, ठीक है? लेटने का टाइम नहीं है अभी, जो बहुत मस्ती से लेटी हो और गाना गा रही हो। पहले गाना अच्छे से सीख लो फिर गाना। अरे अम्मा जी आप कब आई? अभी आए जब तुम गाना गा रही थी। मेरी बात सुनो, ये दूध लेके आए हैं जो, इसका जाके खोया बना लो। और हाँ चूल्हे पे बनाना, ठीक है? गैस मत फूकने लग जाना, वैसे भी इतनी महंगी गैस है, जो जाओ पट से गैस में बैठ के खोया बनाने लगो, पूरा सिलेंडर ख़त्म हो जाएगा। अरे नहीं माँ जी, इतना तो हमें भी पता है, खोया बनाने में ना गैस ज़्यादा लगेगी, हम चूल्हा में ही बनाएंगे खोया, आप परेशान मत होइए। ठीक है तो तुम जाओ खोया बनाओ और लेटी मत रहना, जो हम निकलें बाहर को और तुरंत पट से लेट के बेसुरे गाना गाती हो जाओ। समझ रही हो ना हम क्या बोल रहे हैं? हम बैंक जा रहे हैं पैसे निकालने, सामान भी लाना है खरीद के। अरे नहीं माँ जी, हम नहीं लेटेंगे, हम फ्री थे, कोई काम नहीं था इसलिए लेट गए थे। जा रहे हैं खोया बनाएंगे। चलो फिर ठीक है, हम जा रहे हैं। ओके माँ जी। मतलब कितना भी अच्छा काम कर लो, कभी तो अच्छे से बोल ही नहीं सकती हैं। अब जब कोई काम नहीं था तो हम लेट गए। हुँ? अब गाना आए चाहे ना आए, गाना तो गाना चाहिए। हुँ? अब ज़रूरी है क्या जब मुझे गाना ही आएगा तभी गाऊंगी? माँ जी भी ना छोटी छोटी बातों पे बस उंगली करती रहती हैं, पता नहीं इनको क्या हो गया है। जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ती है ना, वैसे वैसे इनका दिमाग घटता है। जा रही हूँ खोया बना लूँ, नहीं माँ जी हैं फिर देखना तांडव रच देंगी आके अगर खोया बना नहीं मिला तो। दूध तो बहुत ज़्यादा ले आई अम्मा जी, कहाँ से ले आई इतना दूध, इनको कहाँ से मिल गया? चलो वैसे मुझे क्या करना है, जहाँ से भी लाई हूँ, मुझे तो खोया बनाने से मतलब है। यहाँ पे तो कोई दिख नहीं रहा, एकदम सन्नाटा पड़ा है, कहाँ गए सब मेनेजर मैनेजर? चलो इधर को देखती हूँ, शायद अंदर होंगे। अरे हैं तो अंदर मैनेजर साहब। मैनेजर साहब नमस्कार,
नमस्कार जी नमस्कार।
पैसे लेने आए हैं हम।
क्यों दे गई थी क्या हमको पैसे?
मैनेजर साहब दे नहीं गए थे तो क्या फ्री में लेने आए हैं?
कैशियर से जाके बात करो। हम कैशियर थोड़ी ना है। पैसे का लेन देन कैशियर करता है, मैनेजर नहीं करता है।
अरे तो मैनेजर साहब उतनी देर से कहे हमसे वकालत कर रहे हो, पहले नहीं बता सकते थे का हैं कि मैनेजर देता है पैसे की कैशियर देता है? इतना पढ़े लिखे होते तो काहे के लिए?
मैडम जी ये बैंक है, ठीक है? यहाँ ऊंची आवाज़ में बात नहीं की जाती, शांत माहौल रखा जाता है। जाइए कैशियर से बात कीजिए।
अब मैनेजर साहब एक बात बताइए, अब ये कैशियर कहाँ मिलेगा?
अरे वो भी अपने केबिन में होंगे, जाइए जाइए पूछ लेना बाहर किसी से।
अरे मेनेजर साहब, अगर बाहर कोई होता तो आपके ऑफ़िस में क्यों आते? उधर ही ना चले जाते, बाहर एकदम सन्नाटा पसरा है। ठीक है, जैसे कहीं मातम मन रहा हो बैंक में।
अरे मैडम जी जाइए यहाँ से, दिमाग मत खराब कीजिए, ठीक है ना?
ये मैनेजर का लग रहा है दिमाग दिमाग फिर गया है, कैसे बात करता है हमसे। इसको लग रहा है बुद्धि नाम की चीज़ नहीं है। जा रहे हैं कैशियर से, से मिल रहे हैं। कैशियर साहब पैसे लेने आए हैं, दे दीजिए।
मेरे पास कहाँ है पैसे?
अरे तो पैसे हैं किसके पास? वहाँ मैनेजर के पास गई, वो बोल रहा है कैशियर के पास जाओ। कैशियर के पास आई, वो कह रहा मेरे पास कहाँ है पैसे?
अरे हाँ भाई तो वही तो बोल रहा हूँ, मेरे पास कहाँ है पैसे? किस चीज़ के पैसे लेने आई हो, बताओगी?
अरे हमारी अम्मा जी ने बोला था, मतलब हमारी सास ने बोला है कि चली जाओ बैंक से पैसे ले आओ निकाल के निकाल के। उनकी वृद्धा पेंसिल भी आई है और उनका पैसा कुछ पड़ा है अकाउंट में, बोल रही थी हमसे, हम चले आए लेने। और आप लोग मुझे उतना गेल गोल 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 घुमाए जा रहे हो।
अच्छा तो ये बोलो ना। ये क्या पैसे दे दो, पैसे दे दो। ये बताओ ना पैसे निकालने आई हो।
अरे वही तो बोले जा रहे हैं कितनी देर से, तो पैसे दोगे ही तो। हुँ?
हाँ हाँ चलो ठीक है, वेट करो, थोड़ी देर इंतज़ार करो, बैठो यहीं पे। मैं जा रहा हूँ, लंच का टाइम हो गया है, अभी कोई काम नहीं होगा। अभी मैं खाना खाने जा रहा हूँ।
एक कैशियर के बच्चे, कान खोल के मेरी बात सुनो। सौ चक्कर लगाए कम से कम मैंने इस बैंक के, बहुत हो गया है, चुपचाप मेरे पैसे निकाल के दे दे, फिर लंच पे जा कहीं जा, मुझे मतलब नहीं है, ठीक है? इतनी हिम्मत किसी पे नहीं है कि जो पर्वतिया को इतने चक्कर लगवा दे। समझ में आया ना? बहुत देर हो गए हैं, चुपचाप पैसे देता है या नहीं, फिर बता मुझे।
अरे अरे मैडम बात कैसे कर रही हो? ये बैंक है, ठीक है, इधर किसी की तानाशाही नहीं चलती है। पैसे निकालने हैं तो लंच के बाद आके निकाल के लेके जाना, ठीक है? और ये हाथ वहाँ तो उंगली सुंगली उठा के मुझसे बात मत करो, मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ।
अरे नौकर नहीं हो तो क्या हो, नौकरी करते हो ना, जनता के लिए तो करते हो। लंच बाद में करना, पहले मेरे पैसे निकाल दो, मुझे और भी काम है मेरे घर में, ठीक है? इतना ही काम नहीं है चक्कर लगाना बैंक का। सीधी तरह पैसे निकाल के दे दो, नहीं फिर मैं बताऊं।
क्या बताओगी? बताओ, क्या बताओगी? लंच हो गया है, लंच की टाइम में ना कोई काम नहीं होता है। समझ में आई आपकी एक बात?
होता हो या ना होता हो, मुझे उससे मतलब नहीं, मेरे पैसे चाहिए मुझे।
यहीं खड़ी रहना, आता हूँ।
हाँ हाँ ठीक है, खड़ी हूँ।
ये तो बताओ पैसे कितने निकालने हैं? और पासबुक कुछ वगैरह लाई हो अकाउंट अकाउंट कि ऐसे हाथ हिलाती चली आई हो?
अम्मा जी कह रही थी, अम्मा जी का एक लॉकर है इधर पे, ठीक है, उसमें वो सब चीज़ें रखती हैं।
तो लॉकर का कोड बताओ।
Three two five five two seven.
ठीक है रुको, आता हूँ। लो मैडम जी पकड़ो अपने पैसे।
लाओ दो। पैसे कितने हैं?
जितने बताए थे आपने उतने हैं, पंद्रह हज़ार।
ठीक है।
देखा कैसे चुपचाप दे दिए पैसे निकाल के। अगर ऐसे नहीं बोलती ना तो ये लोग ना सबको ऐसे उल्लू बनाते हैं। लंच हो गया, ये हो गया, वो हो गया, फलाना ढिमका, क्या दुनिया भर का पट्टू पढ़ाते हैं। सही कहावत कही गई है कि सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है, एक ना एक दिन तो टेढ़ी करनी ही पड़ेगी।
बड़ी खड़ूस मैडम है भाई।
क्या हुआ कैशियर साहब, लंच वंच नहीं मंगाया क्या?
अरे कहाँ लंच मंगा पाए हैं, किसका लंच? अरे वो एक मैडम आ गई, उसने तो हालत ही खराब कर दी है, सब बोल रही थी, पूछो मत।
<laughs> पहले मेरे केबिन में गई हुई थी, मुझे बहुत झाम पिलाई। मैंने कहा भाई मेरे पास पैसे नहीं है, कैशियर के पास जाओ। फिर वो तुम्हारे पास आई है।
अरे वो तो ऐसे पैसे मांग रही थी जैसे मुझे दे के गई हो।
मेरा भी वही हाल किए थी। चलो आओ फिर, मेरा लंच बॉक्स है, उसी में लंच करते हैं दोनों लोग मिलके।
ठीक है चलिए मैं आ रहा हूँ।
पारवटिया अभी तक आ नहीं पाई, बैंक गई हुई थी। पैसे निकालने गई है कि पैसे छापने गई है, कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है। ये भी ना बहुत स्लो काम करती है। अम्मा जी आ गई, इतनी देर लगा दी? लीजिए पहले आप पैसे पकड़िए, बाद में आपको सब बताते हैं। आओ। आपको पता है अगर हम इतना ना बोलते ना कैशियर को और मैनेजर को ना, वो पैसे वैसे कुछ भी नहीं निकाल के देते। बोल रहे थे लंच हो गया है, पैसे नहीं मिलेंगे, वेट करो जब हम लोग लंच वंच कर लेंगे उसके बाद पैसे देंगे। फिर हमने कहा ये तानाशाही हमसे नहीं चलेगी, चुपचाप पैसे दे दो। अरे बड़ा जोरों शोरों का झगड़ा करना पड़ा अम्मा जी, तब जाके कहीं दिए पैसे। तुमको वहाँ लड़ाई करने की क्या ज़रूरत थी, हैं? लंच हुआ था तो थोड़ा इंतज़ार कर लेती, उसके बाद ले आती। अरे अम्मा जी कौन इतनी देर बैठता, बहुत सारे यहाँ पे काम पड़े हुए हैं। हम वैसे भी गए तो दूध लेके आए, लक्ष्मी बहू से कहा कि खोया बना लो, हैं? अब देख रही हैं कि कल पूजन करवाना है, इतना सारा काम पड़ा हुआ है, हम पूरा दिन वहीं ख़राब कर लेते बैंक में तो फिर क्या फ़ायदा। एक दिन में तो सारा काम हो नहीं पाता। हमने सोचा जल्दी से वहाँ निपटाएं और जल्दी जाएं, बैठे बैठे क्या करेंगे, बोर हो जाते, पूरा सन्नाटा पसरा हुआ था पूरे बैंक में, पता नहीं ऐसा क्यों था। अरे होता है कभी कभी। अब जाएं अम्मा जी, देखें हम, देखें खोया वोया बना है कि नहीं। लक्ष्मी बहू से कह के गए थे कि खोया बना लेना, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, खोया वोया बन चुका है, ठीक है, बना के रख ली है वो। चलो तब तो सही है। अब तुम्हारा काम बचा है, तुम अपना काम करो जाके, मार्केट जाओ, सारा सामान खरीद के लाओ, ठीक है, वहीं से पंडित जी से बात करके आना, समझ गई ना? उनको बोल देना कि हमारे यहाँ कल रुद्राभिषेक है, आके पूजन करवा दीजिएगा, सुबह ही आ जाइएगा, हमारे यहाँ पूजन जल्दी शुरू हो जाएगा, सब बता देना जाके। पंडित जी की टेंशन मत लो माँ जी, हमने पंडित जी से ना फ़ोन में बात कर ली थी, तो वो बोल रहे थे ठीक है जितनी टाइम पूजन चालू हो जाए तुम्हारा सारा काम हो जाए हमें बता देना, हम आ जाएंगे।
चलो फिर तो सही है, तो जाओ तुम सामान वामान खरीद लो, ठीक है? और सबको फ़ोन वोन कर दो रिश्तेदारों को, वो भी आ जाएं। ठीक है माँ जी। और सुनो, भगवतिया से हम ही बात कर लेंगे, तुम मत करना, नहीं तो वो बड़ी नकचढ़ी है मेरी बिटिया, सोचेगी अम्मा ने फ़ोन क्यों नहीं किया है, आप क्यों कर रही हो, ये वो फलाना ढिमका, दुनिया भर की बातें करेगी। इससे अच्छा है हम ही फ़ोन करके बोल देंगे तो आ जाएगी। ठीक है माँ जी, दीदी को आप फ़ोन कर दीजिएगा, बाकी रिश्तेदारों को हम कर देंगे। ठीक है ठीक है, अब जाओ जल्दी से अपना काम करो। वो माँ जी आपसे एक बात और पूछनी थी। क्या बोलो? ये पूछ रहे थे कि सुनता बहू को फ़ोन करना है या नहीं, उसको भी बुला लेते तो सही रहता। जाओ जाओ अपना काम करो, ठीक है? उसका नाम हमारे सामने मत लेना, उसका नाम सुनने से हमारा खून खौल जाता है। अब दोबारा तुम्हारी जुबान पर उसका नाम नहीं आना चाहिए, नहीं उसी के पास भेज देंगे तुम्हें भी, समझ में आया? जाओ यहाँ से। सुनता बहू कैसे आएगी? अम्मा जी तो बहुत गुस्से में है, अगर उसको नहीं बुलाया तो उसे अच्छा नहीं लगेगा, बुरा मान जाएगी। कोई ना कोई जुगाड़ बैठाना पड़ेगा सुनता बहू को बुलाने के लिए, अम्मा जी को मनाना पड़ेगा। अम्मा जी को कैसे मनाएं, कोई ना कोई टेक्निक तो सोचनी पड़ेगी।